नमस्कार दोस्तों, <clears throat> स्वागत है आपका बीइंग इलेक्ट्रिकल के एक और नए लेक्चर में। आज हम लोग एक बहुत सिंपल सर्किट के बारे में, जो हमारे पास जनरली ड्राइंग्स अवेलेबल होती है, एक सिंगल को tripping कॉइल वाला सिस्टम। रेफरेंस के लिए हम लोग अभी जो है यहाँ पर CGL मेक का ये ब्रेकर्स पहले आते हैं, आते थे, अभी भी कुछ जगहों पर इस तरीके के ब्रेकर्स की सप्लाई हो रही है। तो ये सिर्फ रेफरेंस के लिए हम CGL का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसमें CGL के डिज़ाइन या CGL के इस चीज़ के बारे में हम लोग का कोई स्पेसिफिक कमेंट नहीं है। जो CGL ब्रेकर बनाता है और जिस तरीके की फंक्शनैलिटी वो डिज़ाइन करता है, उसको हम लोग अपने परसेप्शन से समझने की कोशिश कर रहे हैं। इसको हम लोग जो है थर्टी थ्री के वी ब्रेकर का ये ड्राइंग है और इसमें जो है बेसिकली दो फंक्शन हम लोग समझेंगे, अभी तीन समझेंगे इनफैक्ट, एक एंटी पंपिंग का, एक क्लोजिंग का। हम लोग पिछले लेक्चर्स में देख चुके हैं सबका इंडिविजुअल इंपॉर्टेंस कि एंटी पंपिंग क्यों लगाते हैं, कब यूज़ होता है, और क्लोजिंग सर्किट जो है उसका कब इस्तेमाल, क्लोजिंग सर्किट जो है वो क्लोजिंग सर्किट जो है वो कब इस्तेमाल होता है, कैसे इस्तेमाल होता है। पिछले सर्किट्स में, पिछले लेक्चर्स हम लोग देख चुके हैं tripping सर्किट कैसे होता है। थोड़ा सा छोटा सा एक एसी सर्किट भी दिया है और स्प्रिंग चार्जिंग मोटर का भी सर्किट दिया हुआ है ब्रेकर के अंदर का, वो भी देख लेंगे। कुछ स्पेयर ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट्स और को दिए हुए हैं और कुछ लिमिट स्विच के कॉन्टैक्ट्स दिए हुए हैं, जिससे कि हम लोग इंडिकेशन के लिए ले जाते हैं थर्टी थ्री के भी साइड के पैनल में, वो भी देखेंगे। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पर ये अभी ब्रेकर के बारे में देखेंगे। थर्टी थ्री के वी CGL मेक के ब्रेकर का जो ड्राइंग अवेलेबल है उसको हम लोग पढ़ना सीखेंगे। बहुत सिंपल सी बात है, पहले भी बताए थे। जो पिछले लेक्चर्स हम लोग दिखा रहे थे उसमें हम लोग जनरली एमसीबी वगैरह कम दिखाते थे या फ्यूज या और कोई प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट जो लगा होता था, जो कि जनरली सब जगह लगे होते हैं, उसके बारे में हम लोग कम बात करते थे। लेकिन ये एक कंप्लीट ड्राइंग है तो इसमें हम लोग कंप्लीट जो है एक समझने की कोशिश करेंगे। चलिए, सबसे पहले क्या है, यहाँ पर जे वन लिखा हुआ है, यहाँ पर जे टू लिखा हुआ है, ठीक है ना। ये एक पॉजिटिव का डीसी बस है, ये एक नेगेटिव का डीसी बस है, ठीक है। मतलब positive DC supply, negative DC supply. इतना दूर जो है ये क्लोजिंग सर्किट है। क्लोजिंग सर्किट के साथ पैरेलली यहाँ 95 लिखा हुआ है, कनेक्टेड कौन है, एंटी पंपिंग सर्किट है। 52 सी लिखा है, 52 सी लिखने का मतलब क्या हुआ, क्लोजिंग कॉइल। 52 क्या दिखाता है, ब्रेकर के डिनोमिनेशन को दिखाता है और सी क्लोजिंग कॉइल को इंडिकेट करता है। फिर 52 टी लिखा है यहाँ पर, मतलब ये tripping कॉइल है, ठीक है। नीचे ट्रिप कॉइल अलग से लिखा भी हुआ है। तो क्या हो जा रहा है भाई कि इतना दूर ये ट्रिप सर्किट है, इतना दूर ये क्लोज सर्किट है और क्लोजिंग कॉइल के पैरेलल में लगा हुआ ये एंटी पंपिंग सर्किट है, ठीक है। एंटी पंपिंग क्लोजिंग सर्किट का ही मैक्सिमम पार्ट शेयर करता है, ठीक है। उसके अलावा नीचे में जो है, यहाँ जे वन जे टू दिखाए थे हम लोग, तो क्या था, ये डीसी बस था। यहाँ पर एच वन और एच टू दिखाया गया, मतलब ये एसी सप्लाई का बस है। ये एसी सप्लाई ब्रेकर में क्यों दिया रहता है, दो तीन पर्पस के लिए। मेनली क्या दिया रहता है, स्प्रिंग चार्जिंग के लिए, और दूसरा क्या रहता है, क्यूबिकल में, क्यूबिकल या उसके मार्शलिंग बॉक्स या केबिन में लाइटिंग के लिए, हीटिंग के लिए, इस तरीके के कामों के लिए, ठीक है।
तो क्या है, एसी बस, एसी का बस है यहाँ पर H1 और H2, मतलब फेज और न्यूट्रल, पीएच और एन दिया हुआ है, 230 वोल्ट एसी सप्लाई के लिए है और 250 वोल्ट डीसी सप्लाई के लिए ये डीसी का बस दिया हुआ है, ठीक है। चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं, क्लोज होने से ज़्यादा जरूरी क्या बताया गया था, ट्रिप है, तो tripping सर्किट पहले देखते हैं। चलिए tripping सर्किट में 52 टी, सबसे पहले हम कॉइल पर कंसंट्रेट करेंगे। कॉइल को एक्चुएट होने के लिए क्या चाहिए भाई, फुल पोटेंशियल चाहिए इसके अक्रॉस। फुल पोटेंशियल होने का मतलब कि नेगेटिव भी फुल आए और पॉजिटिव भी फुल आ जाए। जैसे ही ये कंडीशन अचीव हो जाएगी वैसे ही tripping कॉइल एक्चुएट कर जाएगा। चलिए नेगेटिव बस यहाँ पर है, नेगेटिव से आया एक लिंक दिया हुआ है, मतलब इस साइड में परमानेंट सप्लाई है, तो फिर लिंक क्यों दिया है भाई? लिंक काफ़ी मोटा सा मेटल का पत्ती होता है जो कि हाई करंट पर मेल्ट नहीं करता है, मतलब सर्किट को प्रोटेक्टिवली ब्रेक नहीं करता है। तो क्यों दिए हुए हैं लिंक? इंटेंशनली ब्रेक करने के लिए। हमको कॉइल रिप्लेसमेंट करना हो तो फिर नेगेटिव से कैसे आइसोलेट करेंगे, अगर परमानेंट वायरिंग जोड़ देंगे तो वायर खोलना पड़ेगा, तो इसलिए एक आइसोलेटर की तरह एक जो है लिंक को दिया रहता है। ये प्रोटेक्शन नहीं करता, बस आइसोलेट करने का काम करता है। नेगेटिव सप्लाई मिल गया। चलिए इधर से अभी तक क्या सप्लाई है पता नहीं, लेकिन जब नेगेटिव मिल गया और कॉइल कंटिन्यूअस है तो कॉइल से क्रॉस करके नेगेटिव आगे चला गया। आगे जाने के बाद नेगेटिव दो रास्तों में गया। एक रास्ते में इसको क्या मिला, 52 बी, यहाँ लिखा है 52 बी मतलब एनसी कॉन्टैक्ट। फिर उसके आगे जा करके ये टर्मिनल टीबी पे चला गया और टीबी पे जा करके रुक गया क्या कि provision for trip circuit healthy lamp with push button. अगर एक पुश बटन के साथ ट्रिप सर्किट हेल्दी का एक लैंप लगाया जाए तो उसके लिए एक प्रोविजन इसने यहाँ पर दे छोड़ा है। एनसी के थ्रू होकर, एनसी के थ्रू होकर गया मतलब क्या होगा, प्री क्लोज कंडीशन होगा, ठीक है। प्री क्लोज करने का मतलब क्या, क्लोज होने से पहले, मतलब ब्रेकर अभी ट्रिप अवस्था में है इसलिए इसका एनसी कॉन्टैक्ट कंडक्ट करते रहेगा। ब्रेकर जैसे ही क्लोज अवस्था में चला जाएगा इसका एनसी कॉन्टैक्ट कंडक्ट करना बंद कर देगा। मतलब ये एनसी जो अभी तक कंडक्टिंग है ब्रेकर के ट्रिप अवस्था में, वो जैसे ही ब्रेकर क्लोज हो जाएगा तो ये कंडक्शन अपना बंद कर देगा, ठीक है। पहला रास्ता ब्रेकर के ट्रिप अवस्था में इधर से जाएगा, ट्रिप अवस्था में इधर से नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि एनओ कॉन्टैक्ट है, ठीक है। जैसे ही ब्रेकर क्लोज होगा तो इधर से जाना बंद कर देगा पोटेंशियल, इस तरफ से जाना शुरू करेगा। एनओ क्या होगा, कंडक्टिंग। एक एनओ क्रॉस हुआ, दूसरा एनओ क्रॉस हुआ, दोनों एनओ कंडक्टिंग हो गए, यहाँ आ गया। यहाँ आने के बाद क्या हो गया, के थ्री पॉइंट पे निकला, ठीक है। इस के थ्री पॉइंट से तीन रूट निकल रहे हैं, ठीक है, एक नीचे, एक मिडिल और एक ऊपर। क्या क्या दिया हुआ है भाई, इसी के थ्री पॉइंट से एक जो है टीएनसी रिमोट के लिए चला जाएगा, ठीक है। टीएनसी रिमोट के लिए मतलब कंट्रोल पैनल में जो रिमोट कंट्रोल पैनल जो टीएनसी स्विच है उसके लिए चला जाएगा। यहीं से टीएनसी लोकल के लिए चला जाएगा, बीच वाला जो सेक्शन है, और यहीं से आगे चला जाएगा। और एक एनओ कॉन्टैक्ट बस सिंबल दिया है और कुछ नहीं दिया है। नीचे लिखा है कि tripping contact of protective relays, maybe ये नहीं पढ़ा जा रहा हो लेकिन यही लिखा हुआ है, tripping contact of protective relays, ठीक है। तो ये एनओ कॉन्टैक्ट किसी tripping रिले का, ये tripping रिले क्या होगा कि ये tripping रिले क्या होगा कि आपको तो ट्रिप कॉइल की <clears throat> बात हो रही थी ना, तो यहाँ जो के थ्री पॉइंट से एक रिमोट के लिए, एक लोकल के लिए और एक रिमोट के रिले से ट्रिपिंग कॉन्टैक्ट्स को जोड़ने वाला वायर यहाँ से एक निकलेगा। मतलब जनरली यहाँ पे 86 का आउटपुट एनो कॉन्टैक्ट दिखाया जा रहा है। कुछ कुछ केसेस में क्या हो सकता है कि ये 86 के बजाय कहीं अगर कोई रिले डायरेक्ट ट्रिप देना चाहता है तो उसका आउटपुट कॉन्टैक्ट भी डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नेगेटिव साइड से, नेगेटिव साइड से जब यहाँ तक आता है तो फिर इसके आगे नेगेटिव पोटेंशियल एक्सटेंड नहीं होता है। क्यों एक्सटेंड नहीं होता है? क्योंकि नेगेटिव पोटेंशियल को इसका आगे एक्सटेंड होने के लिए इन स्विचेस की कंटिन्यूटी चाहिए। इन स्विचेस की कंटिन्यूटी जो है स्पेसिफिक कंडीशंस में होती है। इन स्विचेस की कंटिन्यूटी कब होगी? जब रिमोट वाला टीएनसी स्विच कंटिन्यूटी कब देगा? जब रिमोट में माने कंट्रोल पैनल में कोई ट्रिप की ओर घुमाएगा तब। लोकल वाला कब देगा? जब ब्रेकर के जो लोकल टीएनसी स्विच है उसको कोई ट्रिप की ओर, टी पे डॉट है मतलब ट्रिप की ओर घुमाने पर कंटिन्यूटी मिलेगा। एक डॉट है मतलब ये इम्पल्सिव है, ठीक है ना। अगर एन और टी को मिला के खींचा रहता है मतलब ट्रिप की ओर घुमा करके छोड़ने के बाद जो है वो लगातार कंटिन्यूटी देगा ये स्विच। लेकिन सिर्फ टी पे डॉट है मतलब इम्पल्सिव है, ठीक है, कि जितना देर टी पे घुमा रहेगा उतना देर कमांड जाएगा, छूट जाएगा, कमांड जाना बंद हो जाएगा, मतलब कंटिन्यूटी मिलना बंद हो जाएगा। उसी तरीके से ये प्रोटेक्टिव रिलेस के लिए बना हुआ है। प्रोटेक्टिव रिलेस के लिए 86 का पॉइंट होगा आउटपुट कॉन्टैक्ट, या किसी किसी डायरेक्ट रिले, डायरेक्ट ट्रिपिंग देने वाले रिले का आउटपुट कॉन्टैक्ट किसी का हो सकता है, ठीक है। अब है कि इन, इन स्विचेस से, इन तीनों स्विचेस से जब आगे जाते हैं तो हम लोगों को क्या मिलता है? इन तीनों स्विचेस से आगे जाने पर, इन तीनों स्विचेस से आगे जाने पर हमको क्या आएगा? एक जगह के थर्टी वन, के थर्टी थ्री, इस, इस स्विच तक तो नेगेटिव लेकर के इधर से आगे जब हम लोग टेस्ट करेंगे हेल्दी कंडीशन में तो यहाँ नेगेटिव, यहाँ नेगेटिव और ये रिले के पॉइंट पर नेगेटिव, ठीक है। ये जो है कंट्रोल पैनल, जहाँ रिमोट लिखा है कंट्रोल पैनल में ये पॉइंट मिलेगा टीएनसी के पीछे। ये पैनल जो रिले वाला है ये भी कंट्रोल पैनल में, रिले पैनल में कह सकते मिलेगा। लेकिन ये बीच वाला जो टीएनसी स्विच है इसका ये पॉइंट कहाँ, ब्रेकर के टीएनसी स्विच के पीछे मिलेगा, ठीक है। अब इधर से आता है पॉजिटिव बस से एक चार एम्पेयर का फ्यूज लगा हुआ है। फ्यूज के प्रोटेक्शन के लिए सर्किट में कहीं अगर शॉर्ट हो तो फ्यूज कट जाए और सिर्फ ये सर्किट आउट हो, ना कि ये पूरा बस आउट हो जाए, ठीक है ना। इसलिए हर कंपोनेंट के लिए अपना अपना फ्यूज दिया। ऊपर भी चार एम्पेयर का क्लोजिंग सर्किट में दिया, नीचे भी ट्रिपिंग में चार एम्पेयर का दिया गया। चार एम्पेयर का फ्यूज के बाद के वन पॉइंट, जो के वन वायर निकलेगा फ्यूज से वो क्या है, पॉजिटिव बस, वो कहाँ चला जाएगा, एल आर स्विच के पास, ठीक है। ये बस कहाँ चला गया, एल आर स्विच के पास। और साथ ही साथ ये के वन वाला बस कहाँ चला गया, कंट्रोल पैनल में। किसके लिए, रिले से जो पॉजिटिव घूम के आना है उसके लिए, ठीक है ना। हम चाहें तो कंट्रोल पैनल में रिले के पीछे डायरेक्टली उसके आउटपुट कॉन्टैक्ट को पॉजिटिव दे सकते हैं, या फिर ये जो स्कीम कहता है कि आप ब्रेकर से एक पॉजिटिव लेके जाइए और रिले के आउटपुट कॉन्टैक्ट पर दीजिए, ठीक है। ये जो एनओ है इसको बेसिकली हम 86 का आउटपुट कॉन्टैक्ट ही मान रहे हैं, एनओ नेचर का है, मतलब जब तक 86 डी एनर्जाइज है तब तक ये कंडक्ट नहीं करेगा, जैसे ही 86 एनर्जाइज हो जाएगा ये कंडक्शन स्टार्ट कर देगा, ठीक है। और ये पॉजिटिव यहाँ से एक्सटेंड कर देगा, इधर आ जाएगा, इधर ऑलरेडी नेगेटिव था, पॉजिटिव और नेगेटिव जैसे ही मिल जाएगा तो क्या होगा, सारा पोटेंशियल जो है 52 टी मतलब tripping coil के क्रॉस अपीयर हो जाएगा और ये कॉइल पिकअप कर जाएगा।
उसी तरीके से एल आर स्विच पे गया तो एल आर स्विच की दो पोजीशन, अगर लोकल में रहेगा तो एल पे जो डॉट बना हुआ है इससे एक्सटेंड होगा, मतलब एल आर स्विच अगर लोकल में है तो के वन का पोटेंशियल जो है के थर्टी थ्री में एक्सटेंड होगा, यहाँ के थर्टी थ्री लिखा हुआ है, ना कि के थर्टी वन में एक्सटेंड होगा, ऊपर वाले में नहीं होगा बल्कि नीचे वाले के थर्टी थ्री में, मतलब लोकल पे है, मतलब लोकल टीएनसी स्विच के पास पॉजिटिव है। अब अगर इस टीएनसी स्विच को टी की ओर हम घुमाते हैं तो आगे पॉजिटिव एक्सटेंड हो जाएगा, के थ्री के पास पॉजिटिव मिल जाएगा, नेगेटिव पहले से अवेलेबल था यहाँ पर, तो नतीजा क्या होगा कि सारा पोटेंशियल 52 टी जो tripping कॉइल उसके अक्रॉस अपीयर हो जाएगा और पिकअप कर जाएगा। उसी तरीके से एल आर स्विच जो है, ये एल आर स्विच जब जो है रिमोट पर रहेगा तो यहाँ से एक्सटेंड होगा के थर्टी वन में, ना कि के थर्टी थ्री में, ठीक है ना। अब क्या है, जैसे लोकल पे जब था तो थर्टी थ्री में एक्सटेंड हो रहा था, रिमोट की ओर घूम गया तो थर्टी वन में एक्सटेंड हो रहा है, और एक्सटेंड होने के बाद जो है टीएनसी स्विच रिमोट मतलब कंट्रोल पैनल वाले टीएनसी स्विच के पास पॉजिटिव आ गया, ठीक है। हालांकि ये जो के थर्टी वन यहाँ से वायर जाता है, यहाँ एक टीवी दिया हुआ है, मतलब यहाँ से आप वायर लेके कंट्रोल पैनल की ओर जाइए, यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है ना, ये टर्मिनल दिया हुआ है, यहाँ से वायर लेके कंट्रोल पैनल पर जाइए। ये कंट्रोल पैनल पर जाने के बाद टीएनसी स्विच पे डायरेक्ट चला जाता है। कुछ कुछ केसेस में जो है इनके पहले जो है कुछ कुछ इंटरलॉक्स भी लगाए जा सकते हैं कि ट्रिपिंग कब हो नहीं हो, बट जनरली सारे इंटरलॉक्स जो है क्लोजिंग में लगाए जाते हैं, ट्रिपिंग में बहुत कम इंटरलॉक्स का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ट्रिपिंग होना ज़्यादा वांछित है, मतलब डिजायर्ड है कि टाइम पे ट्रिपिंग हो जाए, ठीक है। तो टीएनसी स्विच के पास पॉजिटिव पहुंच गया, जैसे ही ट्रिप की ओर एक बार रोटेट करेंगे स्विच को, स्प्रिंग स्विच को, तो ये एक्सटेंशन आगे हो जाएगा। ऊपर जब रिमोट की ओर घुमा हुआ है तो रिमोट वाले टीएनसी स्विच के पास पावर पहुंच रहा है, जब लोकल की ओर घुमा हुआ है तो लोकल वाले टीएनसी स्विच के पास पॉजिटिव पावर पहुंच रहा है एक्सटेंड होने के लिए। दोनों ही केस में अगर लोकल में घुमा है तो रिमोट वाले में आप कितना भी घुमाते रहिए कुछ होगा नहीं, क्योंकि पॉजिटिव है ही नहीं, और अगर रिमोट में घुमा हुआ है और लोकल वाले में आप टीएनसी स्विच को ऑपरेट करना चाह रहे हैं तो कुछ होगा ही नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया पॉजिटिव एक्सटेंशन। हम लोग 132 के वाले ब्रेकर में इसमें सिर्फ एनओ का इंटरलॉक दिखाया हुआ है कॉइल के पहले, 132 वाले में हम लोग जो है एस एफ सिक्स का भी देख लिए थे, ठीक है ना, कि के टेन कॉन्टेक्टर जो है उसका भी कॉन्टैक्ट उसमें इन्वॉल्व होता है। और जैसे जैसे उसके आगे बढ़ेंगे 220 वगैरह में तो और भी ज़्यादा हम लोगों को कुछ कुछ इंटरलॉक्स दिखेंगे और भी ज़्यादा ऑप्शंस ऑफ ट्रिपिंग दिखेंगे। फिलहाल इस ब्रेकर के लिए ट्रिपिंग तीन तरीके से हो सकती है, टीएनसी और स्विच ऑफ कंट्रोल पैनल मतलब remote TNC switch, TNC switch off local breaker मतलब ब्रेकर के अंदर जो टीएनसी स्विच दिया है वो, या फिर प्रोटेक्शन रिलेस के लिए जो रिमोट कॉन्टैक्ट है tripping कॉन्टैक्ट वो, मतलब 86 रिले। अब चाहे तो अगर आपको और भी ज़्यादा इसमें देना है आपको तो यहाँ से वायर ले गए, इसी वायर को कंट्रोल पैनल में आप लूप करके दो तीन और चार रिले के साथ में आप शेयर कर सकते हैं, पैरेलली शेयर कर सकते हैं, चाहे तो सीरीज शेयर कर सकते हैं, बेस्ड ऑन your requirement आप मल्टीपल पॉइंट से ट्रिपिंग यहाँ तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है। चलिए सेम तरीके से पीछे चल, इसके जस्ट ऊपर चलते हैं, आ जाते हैं क्लोजिंग सर्किट में। 52 सी मतलब क्लोजिंग कॉइल है।
नेगेटिव यहाँ पे एक लिंक के थ्रू है, लिंक अगेन क्यों, आइसोलेशन के लिए, प्रोटेक्शन नहीं प्रोवाइड करता है लिंक, ठीक है। इसी पॉइंट से 95 भी अपना नेगेटिव ले रहा है, बट आफ्टर द लिंक, ठीक है, ताकि जब आइसोलेट हो तो ये दोनों आइसोलेट हो जाए, ठीक है ना। आफ्टर द लिंक ले रहा है, तो लिंक खोल देने के बाद नेगेटिव आना बंद हो जाएगा, ठीक है। कॉइल रिप्लेसमेंट करने के लिए या कॉइल में कनेक्शन वगैरह कुछ चेंज चेक करने के लिए, चेंज करने के लिए हम लोग को ये लिंक खोल करके यहाँ से इसको आइसोलेट कर सकते हैं नेगेटिव वाले बस से, ठीक। 52 सी के आगे गया तो दो 52 बी लिखा हुआ है, ठीक है ना। बी फिफ्टी टू बी का मतलब एनसी कॉन्टैक्ट, मतलब ट्रिप अवस्था में कंडक्शन करेगा, क्लोज्ड अवस्था में कंडक्शन नहीं करेगा। ब्रेकर के ट्रिप अवस्था में कंडक्शन करेगा एनसी कॉन्टैक्ट, और ब्रेकर के क्लोज्ड अवस्था में कंडक्शन नहीं करेगा। तो ब्रेकर के ट्रिप अवस्था में इसमें कंडक्शन होनी चाहिए, क्यों? क्योंकि क्लोजिंग सर्किट है। जब ब्रेकर ट्रिप है तभी तो क्लोजिंग का कमांड देंगे, अगर ब्रेकर ऑलरेडी क्लोज है तो क्यों कमांड देंगे? तो इसलिए जैसे ही ब्रेकर क्लोज हो जाता है तो ये दोनों अपना कंडक्शन जो है बंद कर देता है। अब चाहे आप बाय मिस्टेक यहाँ से कमांड दें या टीएनसी स्विच टूट जाए या कोई वायर शॉर्ट सर्किट हो जाए, किसी कारण से भी आए, ये कमांड कॉइल तक नहीं पहुंच पाएगा। मतलब once the breaker is closed, these two NC contacts break the path of potential, positive part of the potential or positive potential that is responsible for the that is responsible for what? Operating the closing coil, ठीक है। Negative is always available with the closing coil and the positive is hindered, the movement of the flow of positive is hindered by the NC contacts. As soon as the breaker gets closed, the NC contacts stop conducting, ठीक है। एनसी कॉन्टैक्ट जो है कंडक्शन बंद करते हैं। आगे चलते हैं, के थर्टीन से एक एनसी कॉन्टैक्ट में गया, दूसरा एनसी कॉन्टैक्ट लगा उसी में फिफ्टी टू बी, और जो दोनों एनसी कॉन्टैक्ट क्रॉस करने के बाद जो वायर निकला उसको के फिफ्टीन बोले। ये के फिफ्टीन को कहाँ कहाँ मिलेगा सोचिए जरा। ये के फिफ्टीन हमको एक तरफ तो मिल जाएगा कहाँ पर, ऑक्सिलरी जो स्विच है हमारा उस पर मिल जाएगा, और दूसरी तरफ जेड जेड टू, ये स्प्रिंग चार्ज का लिमिट स्विच है, ठीक है ना। स्प्रिंग चार्ज का लिमिट स्विच एनओ पैटर्न का है, एनओ कैटेगरी का है, मतलब स्प्रिंग जब चार्ज हो जाएगा उस समय ये कंडक्टिंग हो जाएगा, ठीक है ना। तो स्प्रिंग चार्ज के लिमिट स्विच पे हमको के पंद्रह का फेरुल दिख जाएगा, और साथ ही साथ जो ऑक्सिलरी स्विच है उसका एनसी है उस पर के पंद्रह का फेरुल दिख जाएगा। ऑक्सिलरी स्विच में दो पॉइंट आपस में लूप भी दिखेगा दो एनसी में। ध्यान देंगे ऑक्सिलरी स्विच ऐसे रेक्टेंगुलर जैसा होता है ना, उसमें डायगोनली कॉन्टैक्ट्स होते हैं। जब आप उसको, हम लोग उसको अलग से एक बार देखेंगे, डायगोनली कॉन्टैक्ट्स होते हैं, तो एक कॉन्टैक्ट डायगोनली और उसके जस्ट बगल में दूसरा कॉन्टैक्ट डायगोनली। तो क्या रहेगा कि दो जो है एक कॉन्टैक्ट पार करने के बाद वापस यहाँ से घूम के इधर आएगा और फिर से वापस आगे जाएगा, मतलब दो एनसी कॉन्टैक्ट सीरीज में लिया। के थर्टीन कहाँ मिलेगा, एक तो कॉइल के सिरे पे मिलेगा और दूसरा एक ऑक्सिलरी स्विच के सिरे पे मिलेगा। के फिफ्टीन ऑक्सिलरी स्विच के सिरे पे मिलेगा और दूसरा लिमिट चार्ज, लिमिट स्विच के सिरे पे मिलेगा। लिमिट स्विच के दूसरे सिरे पे क्या मिलेगा, के सेवनटीन। तो जब भी हम के सेवनटीन और के फिफ्टीन लिमिट स्विच पे देखेंगे तो हमको क्या समझ में आएगा कि अच्छा के फिफ्टीन जो है एनसी की तरफ से आ रहा है। अगर हम कोई सर्किट ट्रेस कर रहे हैं तो नेगेटिव इधर से ट्रेस करते हुए आएंगे। के फिफ्टीन तक नेगेटिव आ रहा है, that means कि अब लिमिट स्विच क्रॉस करना है। के सेवनटीन तक नेगेटिव आ रहा है, that means कि लिमिट स्विच क्रॉस कर रहा है। अगर के फिफ्टीन के पॉइंट पे कहीं मिल रहा है और के सेवनटीन पर नहीं मिल रहा, that means कि लिमिट स्विच क्रॉस नहीं कर रहा है। ये लिमिट स्विच कब क्रॉस करने देता है पोटेंशियल अपने थ्रू, जब स्प्रिंग चार्ज कंडीशन में होता है, ठीक है। उसके बाद ninety five dash one, ninety five क्या है, एंटी पंपिंग डिवाइस इसका एनसी कॉन्टैक्ट मतलब एंटी पंपिंग डिवाइस एक्चुएटेड नहीं होना चाहिए। एक्चुएटेड हो जाएगा एंटी पंपिंग तो ये ओपन हो जाएगा और यहाँ कंडक्शन नहीं करने देगा। ये एक्चुएट कब हो जाता है? जब इधर का पाथ कंप्लीट ना हो सके किसी कारण से और यहाँ से कमांड कंटिन्यूसली आता रहे। अगर क्लोजिंग का कमांड कंटिन्यूसली आता रहे तो क्या होगा कि यहाँ से पाथ नहीं मिल पाएगा तो एंटी पंपिंग डिवाइस जो एक्चुएट हो जाएगा और चूंकि सर्किट में कुछ गड़बड़ी है तो कॉइल के प्रोटेक्शन के लिए यहीं से सर्किट को ब्रेक कर देगा, ठीक है। आगे जाकर के सेम चीज़ है, फ्यूचर इंटरलॉक अगर किसी आइसोलेटर या किसी और बे से इंटरलॉक करना है आपको अपने ब्रेकर के क्लोजिंग सर्किट को तो इंटरलॉक इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज यहाँ डायरेक्टली शॉर्ट कर दीजिए। आगे जाकर के टू टी एन सी स्विच दिखाया गया, अगेन सेम चीज़ ऊपर वाला रिमोट के लिए, नीचे वाला लोकल के लिए। यहाँ तक तो नेगेटिव आ गया। अब वापस इधर से चलते हैं, ये आ गया पॉजिटिव बस आपका। पॉजिटिव बस चार एम्पेयर का फ्यूज़ है। फ्यूज़ के बाद जो है के इलेवन, के इलेवन पे क्या आया, फ्यूज का एक सिरा पे के इलेवन दिखेगा, फ्यूज का एक सिरा पे जे वन दिखेगा। हम लोग बेसिकली ड्राइंग पढ़ना सीख रहे हैं, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इस तरीके के डिस्कशंस पहले भी हुए हैं, बट इसमें हम लोग फेरेबल स्पेसिफिक पढ़ना सीख, सीख रहे हैं। और सबसे सिंपल ड्राइंग हम लोग इसलिए अडॉप्ट किए हैं ताकि आसानी से समझ में आए। लेटर ऑन हम लोग one by one, one by one और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ड्राइंग्स को भी बहुत सिंप्लीफाई करके पढ़ लेंगे, ठीक है। चार एम्पेयर के दूसरे सिरे पे क्या मिलेगा, के इलेवन। के इलेवन से दो वायर जाएगा। अब यहाँ से ऐसा वायर निकला है, मतलब ऐसा नहीं रहता, यहाँ से एक ही वायर एल आर स्विच पे आता है और वहां से ऐसे लूप उठा करके दूसरे पॉइंट पे दे दिया जाता है, ठीक है ना। फ्यूज स्विच से एक ही वायर निकला हुआ, फ्यूज से एक ही वायर निकल, निकलेगा और एल आर स्विच पे आएगा, और एल आर स्विच पे जहां लगेगा वहां से दूसरा वायर उठा के दूसरे पॉइंट पर, मतलब एल आर स्विच पे जो दो वायर जहां लगा होगा वही पॉइंट जंक्शन है फ्यूज से आने वाले वायर का और लूप होकर के अगले पॉइंट को देने वाले वायर का, ठीक है ना। दो वायर एल आर स्विच पे कहीं पे मिलेगा और एक उससे एक्सटेंशन किया रहेगा। लोकल पे है तो के ट्वेंटी थ्री में पावर जाएगा, पॉजिटिव पावर। अगर रिमोट पे है तो के ट्वेंटी वन में। के ट्वेंटी वन के जो है उसके नीचे में एक टर्मिनल बनाया हुआ है, यहाँ से जो है आप कंट्रोल पैनल को लेकर के बाहर जा सकते हैं। और वहाँ कंट्रोल पैनल में जाने के बाद 86 के एनसी से इंटरलॉक ले लीजिए। ट्रिप सर्किट सुपरविजन रिले जो 95 रहता है उससे आप इंटरलॉक ले लीजिए, ठीक है। उसके एनओ से इंटरलॉक ले लीजिए, क्योंकि ट्रिप सर्किट सुपरविजन रिले को हमेशा एनर्जाइज होना है। उससे इंटरलॉक लेकर के आप जो है तब जाकर के टीएनसी स्विच के पास पॉजिटिव पहुंचाइए। जैसे ही टीएनसी स्विच के पास पॉजिटिव पहुंच जाएगा तो जैसे ही टीएनसी स्विच को हम सी की ओर घुमाएंगे वो पॉजिटिव का एक्सटेंशन कर देगा। आप चाहें तो आप रिमोट से पॉजिटिव का एक्सटेंशन कराइए या फिर लोकल से कराइए। ये को कैसे तय होगा, एल आर स्विच के पोजीशन से तय होगा, ठीक है ना। क्लोजिंग सर्किट इधर चला जाएगा। एंटी पंपिंग कब एक्चुएट होगा, जब भी इस सर्किट में, जब भी इस सर्किट में अगर किसी की स्प्रिंग चार्ज ना हो या ब्रेकर ऑलरेडी क्लोज हो, ब्रेकर क्लोज होगा तो एनसी क्या होगा, एनओ, एनसी क्या होगा, नॉन कंडक्टिंग बना हुआ होगा, ठीक है ना। तो वैसे केस में जो है ये पोटेंशियल आएगा, इधर भी जाएगा और इधर भी जाएगा, ठीक है। अगर इस तरफ में गया पहले तो ब्रेकर क्लोज हो जाएगा, अगर ब्रेकर ट्रिप अवस्था में और सारे कंडीशंस फुलफिल हो रहे हैं तो, और अगर ब्रेकर ऑलरेडी क्लोज अवस्था में है तो क्या होगा, एंटी पंपिंग को एनर्जाइज कर देगा और इस जगह को ओपन कर देगा। जो 95 का एनसी कॉन्टैक्ट है उसको ओपन कर देगा। क्यों ओपन कर देगा भाई, सो that कि अगर किसी कारण से यहाँ से कंटिन्यूअस कमांड आ रहा हो तो कॉइल को हार्म ना हो सके, ठीक है। सेम तरीके से देखते हैं, नीचे एसी सर्किट है, एच वन और एच टू दिखाया हुआ है। क्या है, एक सर्किट जो है क्यूबिकल के लिए, क्या क्या है, सिक्स एम्पेयर का फ्यूज है, सिक्स एम्पेयर का फ्यूज वहाँ से वायर निकला और कहाँ चला गया, एक स्विच में चला गया। क्या था, हीटर के लिए अलग से स्विच बना हुआ है, उस स्विच को आदमी ऑन कर देगा तो पावर आगे बढ़ जाएगा। थर्मोस्टेट एक स्पेसिफाइड टेम्परेचर से बिलो जाने के बाद ये थर्मोस्टेट अपने थ्रू कंडक्शन स्टार्ट करने देता है। सपोज आपने अगर 15 डिग्री सेट कर दिया तो जैसे ही टेम्परेचर जो है 15 डिग्री से कम हो जाएगा तो इसके थ्रू कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद जो है स्पेस हीटर, एस एच करके लिखा हुआ है स्पेस हीटर, ठीक है। स्पेस हीटर के बाद एस ट्वेंटी टू और उसके बाद लिंक। लिंक क्या अगेन आइसोलेशन के लिए, और ये फ्यूज भी आइसोलेशन के लिए as well as for protection के लिए, ठीक है। तो ये एक ही सिंगल सप्लाई है, यहाँ पर आया, यहाँ से लूप होकर के डोर स्विच में चला गया, फिर यहाँ से लूप होकर के एक और स्विच में चला गया जो कि पावर सॉकेट के लिए है। ये स्विच ऑन होगा तो पावर सॉकेट को पॉजिटिव मिलेगा, नेगेटिव यहाँ से मिल रहा है। ये क्या है, बीच में लैंप है, ठीक है ना, इल्यूमिनेशन लैंप है, ठीक है। तो ये क्या डीओएस क्या है, डोर ओपनिंग स्विच। जैसे ही डोर को डोर खुलता है तो ये स्विच जो है ऑन हो जाता है। आगे में देखेंगे दरवाजे के किनारे में एक स्प्रिंग जैसा दिया रहता है, फ्रिज वगैरह में भी दिया रहता है, वैसा ही चीज़ है। जैसा ही खुलेगा, कार वगैरह में भी रहता है, ठीक है ना, तो खुलेगा तो पॉजिटिव एक्सटेंड हो जाएगा और लैंप जो है यहाँ जल जाएगा, ठीक है। Heater circuit, lamp, three pin socket हो गया। अब आ गया स्प्रिंग चार्जिंग मोटर। ये क्या है, एसी ऑपरेटेड है, इस ड्राइंग से पता चल रहा है। कई जगहों पर यूनिवर्सल मोटर होता है, कई जगहों पर डीसी मोटर भी रहता है, ठीक है ना, लेकिन इस ड्राइंग के हिसाब से यहाँ पर एसी मोटर है। एच वन आया अगेन इसके लिए स्प्रिंग चार्जिंग के लिए अलग से फ्यूज दिया गया, बाकी सर्किट के लिए अलग फ्यूज, इसके लिए अलग फ्यूज, ध्यान देना है। छः एम्पेयर का फ्यूज दिया गया, उसके बाद जो वायर का नाम निकला, उसके छः एम्पेयर के फ्यूज के पहले वायर का नाम क्या था, फ्यूज के एक सिरे पे एच वन मिलेगा, दूसरे सिरे पर एम वन मिलेगा, एम वन मोटर वन, ठीक है ना। एम वन जो वायर है वो कहाँ चला जाएगा, Z Z one, N C contact of spring charge limit switch. NC कब तक एक्चुएटेड रहेगा, जब तक स्प्रिंग पूरा पूरी फुल कंप्लीट चार्ज नहीं हो जाता है तब तक एनसी कंडक्टिंग रहेगा। मतलब जैसे ही स्प्रिंग डिस्चार्ज हो गया एनसी कंडक्टिंग हो गया, और ये तब तक कंडक्टिंग बना रहेगा जब तक स्प्रिंग पूरा चार्ज ना हो जाए। तो जैसे ही स्प्रिंग डिस्चार्ज हुआ ये कंडक्टिंग हो गया, इसके थ्रू एसी पावर फ्लो किया, स्प्रिंग चार्जिंग मोटर के पास पहुंच गया, इधर से एक लिंक के माध्यम से एसी का नेगेटिव या न्यूट्रल मिला हुआ है। स्प्रिंग चार्जिंग मोटर चलने लगा, चलते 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 जब स्प्रिंग को चार्ज कर दिया तो ये नॉन कंडक्टिंग हो गया, ठीक है। उसका लिमिट स्विच जो था उसका एनसी कॉन्टैक्ट है वो नॉन कंडक्टिंग हो गया, और तब जाकर के स्प्रिंग चार्जिंग को रुक गया। तो स्प्रिंग चार्जिंग का जो लिमिट स्विच है उसके एक सिरे पे एम वन दिखेगा, एक सिरे पे एम थ्री दिखेगा। जिधर एम वन है मतलब फ्यूज से आ रहा है, जिधर एम थ्री है मतलब ये जो है मोटर से आ रहा है। मोटर में क्या है, एक सिरे पे एम थ्री दिखेगा, एक सिरे पे एम टू दिखेगा। लिंक में क्या है, एक सिरे पे एच टू दिखेगा, एक सिरे पे एम टू दिखेगा, ठीक है ना। हम लोग एक्चुअली पैनल में या ब्रेकर में कैसे वायर खोजे, कैसे पकड़े, इसके लिए ये कर रहे हैं, ठीक है ना। एक चीज और इसमें बच गया क्या, इंडिकेशन। एनओ कॉन्टैक्ट कुछ स्पेयर दिए हुए, ये टीवी पे लाए रहते हैं, U zero one, U zero two, U zero three, U zero four, ये जितने हैं ये एनओ नेचर के हैं, ठीक है ना। ब्रेकर के ओपन कंडीशन में ये कंडक्ट नहीं करेंगे, ब्रेकर का ओपन कंडीशन ही नॉर्मल कंडीशन होता है ब्रेकर के लिए, उसमें कंडक्ट नहीं करेंगे। जैसे ही ब्रेकर क्लोज हो जाएगा तो ये कंडक्शन अपना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद U eleven, twelve, U thirteen, fourteen, U fifteen, sixteen, ये सब एनसी नेचर के हैं, ठीक है ना। ब्रेकर के ओपन कंडीशन में मतलब ट्रिप कंडीशन में मतलब नॉर्मल कंडीशन में ये सारे कंडक्ट करेंगे और जैसे ही ब्रेकर क्लोज हो जाएगा तो ये अपना कंडक्शन बंद कर देंगे, ठीक है? उसके बाद क्या है, एक एनओ कॉन्टैक्ट का इंडिकेशन में इस्तेमाल किया L3 से उसको डीसी पॉजिटिव पावर देगा। यहाँ डीसी पॉजिटिव दिखाया नहीं गया है, ये आपके पैनल पर डिपेंड करता है कि आपका पैनल जो एलईडी इंडिकेशन है उसको डीसी से जलाना चाहता है या एसी से जलाना चाहता है, ढाई सौ वोल्ट जलाना चाहता है या फोर्टी एट वोल्ट पर जलाना चाहता है, ठीक है ना। ये बस एल थ्री और एल वन दो पॉइंट दिया हुआ है जिसके बीच में एनओ कॉन्टैक्ट बना है। तो हम इधर से पॉजिटिव देंगे और यहाँ से जो है निकाल करके एलईडी के लिए लेके चले जाएंगे। किस एलईडी के लिए? जो कंट्रोल पैनल में लगा हुआ है। और एनओ है तो मतलब ये कब कंडक्ट करेगा? जब ब्रेकर क्लोज कंडीशन में होगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब जब ब्रेकर क्लोज में होगा तो लाल एलईडी जलना चाहिए, तो किसमें जोड़ देंगे? रेड एलईडी में। उसी तरीके से एल वन पॉइंट से ही निकला और ये एल फाइव पॉइंट से, एल वन पॉइंट से गया, एल फाइव पॉइंट से निकला एन सी के थ्रू। मतलब क्या हो गया भाई कि ये जब ग्रीन वाले बल्ब में जोड़ना होगा तो एल फाइव से जोड़ेंगे और साथ ही साथ इसी पॉइंट से पॉजिटिव निकला, सेम पॉइंट है। देखिए L one, L one, L one, तीनों एल वन है, मतलब तीनों को एक जगह जोड़ा जा रहा है। मतलब आप एल वन पे ही पॉजिटिव दीजिए, एल थ्री से आप रेड लाइट के लिए निकालिए, एल फाइव से आप ग्रीन लाइट के लिए निकालिए, और Z Z three spring charge का जो लिमिट स्विच है उसके एनओ कॉन्टैक्ट जो है उससे आप जो है स्प्रिंग चार्ज के इंडिकेशन जो ब्लू रंग का लाइट रहता है उसके लिए निकालिए। मतलब पॉजिटिव आप एल वन पे दीजिए तो क्या हो जाएगा, पैनल से जो भी पॉजिटिव इंडिकेशन के लिए आ रहा होगा, या फिर अगर हम लोकली देना चाहें तो लोकल जो पॉजिटिव देंगे वो एल वन पे दे देंगे, और एल वन जो है तीनों एल वन जो है लूप किया रहेगा। ऐसा बनाने का मतलब कि टीवी के भीतर ही ऑलरेडी उसको लिंक से जोड़ा रहता है तीनों एल वन को, ठीक है ना। एल थ्री से जो निकलेगा <coughs> सॉरी वो रेड के लिए, एल फाइव से जो निकलेगा वो ग्रीन के लिए, और एल सेवन से जो निकलेगा वो ब्लू के लिए। चलिए ठीक है, तो अब क्या है, हम लोगों ने 33 केवी के CGL में का एक ड्राइंग पढ़ा, पढ़ने की कोशिश की, अपना जो हम लोगों को समझ में आ सका या एक दूसरे को हम लोग समझाना चाहें या अपना नॉलेज शेयर करने का कोशिश की इस ड्राइंग के हिसाब से। इस ड्राइंग की ड्रॉबैक या इस ड्राइंग की स्पेशलिटी, इन चीज़ों के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं कि हम लोग इस ड्राइंग से क्या समझ सकते हैं और इसको प्रैक्टिकल सर्किट में कैसे देख सकते हैं, कैसे चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके लिए अभी हम लोग धीरे धीरे और भी सीरीज में आगे कुछ कुछ चीज़ें पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज़ें पढ़ेंगे। आप लोग साथ बने रहिए, आप लोगों को पता है क्या करना है, हौसला बढ़ाइए, नॉलेज शेयरिंग की इस दिशा में मेरा साथ दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के क्वेश्चंस आएंगे, डिस्कशंस होगा, तो सबका नॉलेज इंप्रूव होगा। This series is completely for knowledge enlightenment of everyone associated with electrical circuitry, mainly control and protection circuits. ठीक है, चलिए फिर मिलेंगे जल्दी ही अगले वीडियो में।